आज का चार्ट एनालिसिस आपको समझाने की कोशिश करेगा कि किस तरीके का सपोर्ट जोन होता है और निफ्टी और बैंक निफ्टी किस तरीके से उस सपोर्ट जोन को रिस्पेक्ट देते हैं। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर देखें तो निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों में वॉलेटिलिटी बनी हुई है। जो नया स्ट्रेंथ है कोविड का, वो एक बीच में इफेक्ट करे ना करे, इंडिया में क्या हो सकता है, एक फियरफुल माहौल बना हुआ है, जिसकी वजह से मार्केट में हमने कल भी गिरावट देखी और आज भी एक गैप डाउन देखा। समझने की कोशिश करते हैं, कल की जो क्लोजिंग थी वो थी 15,727 और आज की जो ओपनिंग थी वो थी 15,688, 688। तो ये देख सकते हैं कि कल की जो क्लोजिंग से 727 से आज 688, मतलब 50 पॉइंट तक एक गैप डाउन ओपनिंग रही और गैप डाउन के बाद मार्केट ने थोड़ा सा ऊपर खींचा, उसके बाद वापस नीचे आया और एक डॉजी टाइप का कैंडल प्रिंट किया है। यहाँ पे ना बायर विन हुए ना सेलर विन हुए आज की फाइट में। हम लोग ये देख सकते हैं किस तरीके के एक प्रॉपरली सपोर्ट जोन पे प्रॉपरली चेक करते जा रहा है, मतलब काम करता जा रहा है, trade करता जा रहा है। हर एक कैंडल पे यहाँ पे बायर और सेलर दोनों trade कर रहे हैं। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं अच्छी तरीके से एक जोन क्रिएट किया हुआ है और इस जोन में ही कंटिन्यू trade चल रहा है और एक सपोर्ट जोन पे trade कर रहे हैं बायर और सेलर दोनों जन, और एक काफ़ी बेहतर सपोर्ट जोन है। और अगर ये सपोर्ट जोन ब्रेक होता है तो हम लोग निफ्टी को आने वाले टाइम में नीचे की ओर भी देखेंगे। और यहाँ पे अगर हम लोग एक चीज़ देखें तो ये 2 जुलाई का जो लो, लो है 15,635, आज का जो लो था वो 15,632 था, तो माइनर सा टच किया है और उसके बाद ऊपर क्लोजिंग की है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। उसके बाद हम लोग आगे देखें अर्ली टाइम फ्रेम पे, अर्ली टाइम पे ये देख सकते हैं कि ये प्रॉपरली एक हाई बनाया, फिर हायर लो बनाया, फिर लोअर हाई बनाया और फिर इस हायर लो को ब्रेक किया और फिर एक नया लोअर लो बनाता हुआ हमको निफ्टी दिखा है। मगर इस लोअर लो के वहाँ पे आज निफ्टी ने अपने प्रीवियस दो जुलाई के 2 जुलाई के लो को सपोर्ट किया है और उस सपोर्ट के वहाँ पे trade कर रहा है। देखते हैं मंडे के दिन ये सपोर्ट सस्टेन होता है कि नहीं। अगर ये सपोर्ट सस्टेन होगा तो हम लोग निफ्टी को ऊपर जाता हुआ देखेंगे और अगर ये सपोर्ट सस्टेन नहीं होता है तो निफ्टी वापस एक नए लो की तरफ बढ़ेगा। देखते हैं कि बैंक निफ्टी में क्या चल रहा है। आगे वीकली चार्ट्स पे देखें तो वीकली चार्ट्स में इस वीक में इस वीक में माइनस रहा है निफ्टी और इसके प्रीवियस वीक में भी माइनस था, ये हम लोग चेक कर सकते हैं।
मंथली चार्ट्स में देखें तो मंथली चार्ट्स में इस मंथ में अभी तक इकतीस पॉइंट माइनस है। बैंक निफ्टी को समझने की कोशिश करें तो बैंक निफ्टी अपने 2 जुलाई के लो से काफ़ी दूर है और एक प्रॉपरली एक अच्छा रिट्रेसमेंट लेता हुआ हमको दिख रहा है, एक हेल्दी रिट्रेसमेंट लेता हुआ हमको दिख रहा है। यहाँ पे चेक करें तो एक 0.786 परसेंट का रिट्रेसमेंट लिया है बैंक निफ्टी ने अभी तक। बैंक निफ्टी ने अपने 2 जुलाई के लो को अभी तक ब्रेक नहीं किया है, ना उसको टेस्ट किया है, जो कि निफ्टी ने किया है। हम लोग यहाँ पे ये चेक कर सकते हैं, जो 2 जुलाई का लो है उसको टेस्ट किया है, मगर बैंक निफ्टी ने अभी तक उसको टेस्ट नहीं किया है। तो मतलब हमको ये समझ में आता है कि जो बैंक निफ्टी है और निफ्टी है उसमें निफ्टी उतना एग्रेसिव नहीं चल रहा है जितना बैंक निफ्टी चल रहा है। ये हम लोग चेक कर सकते हैं। यहाँ पे 2 जुलाई का लो बैंक निफ्टी का और यहाँ पे 2 जुलाई का लो निफ्टी का। ये हम लोग को चेक करने के लिए हमको समझने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे। और उसी तरीके से उसी तरीके से अगर हम लोग देखें तो आर्ली टाइम फ्रेम पे एक गैप डाउन ओपनिंग रही बैंक निफ्टी में भी। कल की जो क्लोजिंग थी वो थी thirty five thousand two eighty two और आज की जो ओपनिंग थी वो थी thirty five thousand one seventy five. तो ये चेक कर सकते हैं two thirty, two eighty seven और वन सेवेंटी फाइव से एक सौ दस पॉइंट के नज़दीक में गैप डाउन ओपनिंग रही और उसके बाद सस्टेन किया है बैंक निफ्टी ने उसी लेवल्स को और एक जो गैप थ्री के हिसाब से पहले का जो गैप है उसको फुलफिल किया है। डेली चार्ट में देखें तो डेली चार्ट में हमने डिस्कस किया कि एक हेल्दी रिट्रेसमेंट लेता 0.786 परसेंट का रिट्रेसमेंट लेता हुआ हमको दिख रहा है बैंक निफ्टी और डेली चार्ट में बराबर से अप ट्रेंडिंग है। ये देख सकते हैं एक लो था, एक हाई बनाया, एक हायर लो बनाया, न्यू हाई बनाया और वापस एक हायर लो बनाता हुआ हमको दिख रहा है। उसी तरीके से अगर वीकली चार्ट्स पे देखें तो वीकली चार्ट्स में इस वीक में 262 पॉइंट बैंक निफ्टी प्लस रहा है। कंपेयर करें निफ्टी के साथ तो निफ्टी 31 पॉइंट माइनस रहा है और मंथली कैंडल्स में टू नाइन दो सौ निन्यानवे पॉइंट्स प्लस रहा है बैंक निफ्टी अभी तक मंथली चार्ट में। ई एम एस देखें कि ई एम एस पे कैसा लग रहा है तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग 200 ईएमए के नज़दीक में trade कर रहा है अर्ली टाइम फ्रेम पे और 50 ईएमए के नीचे है। डेली चार्ट्स पे चेक कर सकते हैं कि एक क्रॉसओवर है और 13 E M A, twenty E M A, five E M A सबके नीचे trade कर रहा है निफ्टी। वीकली चार्ट्स पे देखें तो अभी एक वीकली चार्ट्स पे सपोर्ट लेता हुआ हमको दिख रहा है फाइव ई एम ए का और फाइव ई एम ए के ऊपर है अभी भी, यहाँ पे हम लोग चेक कर सकते हैं। हर ई एम ए हम लोग क्यों कैलकुलेट करते हैं कि अगर अपने एवरेज से, अगर अपने एवरेज से अगर ऊपर चल रहा है तो मतलब उसमें स्ट्रेंथ है। जैसे कि डेली चार्ट में अगर वो अपने ई एम ए के नीचे आ चुका है तो उसकी स्ट्रेंथ कम हुई है, ये हमको समझ में आता है। यहाँ पे चेक करें, मंथली चार्ट में भी प्रॉपरली ऊपर है हर टाइम फ्रेम पे। डेली चार्ट में निफ्ट, बैंक निफ्टी थर्टीन ई एम ए के नीचे है, ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर है। और वीकली चार्ट्स में अगर देखें तो वीकली चार्ट्स में फाइव ई एम ए के थर्टीन ई एम ए के ऊपर है। तो बैंक निफ्टी में एक स्ट्रेंथ दिखता है हमेशा से कि बैंक निफ्टी आने वाले टाइम में अच्छा परफॉर्म करेगी, ऐसा लगता है चार्ट्स को देख के। यहाँ पे देखें तो जो रेजिस्टेंस है वो 35,800 का है और इसी वीक में 35,800 टेस्ट किया है बैंक निफ्टी ने। यहाँ पे अगर मंथली कैंडल पे देखें तो मंथली कैंडल पे अभी पॉजिटिव है। अगर हम लोग बात करें एनएसई की साइट पे जाके कैसा रहा तो 24 कंपनीज प्लस रही, 26 कंपनियां माइनस रही, 38 पॉइंट गिरा है आज मार्केट। अगर बढ़ने वाले शेयर्स में देखें तो Tata steel, Bajaj Finserv, Adani port, Bharti Airtel और डिविस लैब बढ़ने वाले शेयर्स में रहे। गिरने वाले शेयर्स में Bajaj auto, TCS, HDFC bank, Reliance और एक्सिस बैंक रहे। मोस्ट एक्टिव शेयर्स अगर देखें तो Tata steel, TCS, Tata Motors में कंटिन्यू एक मोमेंटम रहा है। टाटा मोटर्स में कंटिन्यू बाइंग चल रही है, रोज उसका वॉल्यूम अलग होता है। अब अदानी पोर्ट, जस्ट डायल, आर, और देखें यहाँ पे तो सबसे ज़्यादा quantity traded RCom, Idea, J JP power, Yes bank और सुजलॉन। एक समझने की हम लोग ये भी कोशिश करेंगे कि आज टाटा मोटर्स में डिलीवरी कितनी परसेंट गई है, हम लोग यहाँ पे चेक करने की कोशिश करेंगे। तो डिलीवरी क्वांटिटी आप देख सकते हैं 22.83% ये डिलीवरी क्वांटिटी गई है टाटा मोटर्स में। क्वांटिटी क्वांटिटी ट्रेडेड देख सकते हैं, चार करोड़ चौबीस लाख शेयर ट्रेड हुए हैं, जिसमें 22.83% लोग डिलीवरी लेके गए। तो अगर क्वांटिटी के हिसाब से देखें तो ये काफ़ी अच्छा क्वांटिटी है। उसी के साथ अगर हम लोग एफ आई एस की बात करें कि एफ आई एस का डेटा क्या है, तो ये वीडियो हम लोग बना रहे हैं चार बजे, तो एफ आई एस का डेटा भी आया नहीं होगा, फिर भी कल का डेटा हमको ज़रूर देखने मिलेगा कि कल एक नेगेटिव था, पाँच सौ चौवन करोड़ नेट में कैश में सेल किया था एफ आई एस ने, तो वो मार्केट में थोड़ी थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग करते हुए देख रहे हैं। इस वीडियो को जरूर अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ भी शेयर करें कि वो भी stock market के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।